अंकल लोग बैठ के सुबह सुबह चिकन कोरमा, चिकन बिरयानी, इन सब की बातें कर रहे हैं।
और उनकी बॉडी में नजिस रहते हैं, इम्प्योरिटीज रहती है, जिसकी वजह से वो अलाउड नहीं, इतना कि वो बेयर ना कर पाए। ये होते हैं Animal rights. इनके बारे में कोई बात करता है? चार सौ के ऊपर घोड़े मरे हैं, पाप अपने धुल रहे हैं इंसानों को, मगर वो बैठ के जा रहे हैं किसी और जानवर पर। जो लोग इस्लाम को फॉलो करते हैं, जो लोग इस्लाम को नहीं फॉलो करते, जो लोग एथीस्ट हैं, जो लोग पॉलीथीस्ट हैं, कोई भी है, सब कोई मीट ईटर्स हैं और शुरू से ही।
आज चौदह नवंबर की सुबह है और हमने जो वेदर फॉरकास्ट में देखा था पंद्रह नवंबर से ठंड स्टार्ट होने वाली थी, तो शुरुआत हो चुकी उसकी। एकदम कोहरा कोहरा हो गया है। aligarh का क्या है, यहाँ पे ठंड पड़ती है या गर्मी पड़ती है, एकदम एक्सट्रीम लेवल वाली पड़ती है। और इस साल तो बारिश जो हुई है वो भी एकदम एक्सट्रीम वाली हुई है। यहाँ पे हमारे थोड़ा सा आगे रोड पर हमेशा हर वक्त पानी भरा रहता था, जैसा कि मैंने आपको व्लॉग में कई बार दिखाया भी हुआ है। एक्सट्रीम शहर के एक्सट्रीम वाली ठंड के एक्सट्रीम वाली सुबह में आप सभी का स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम guys, Zakir Nadeem, you watching me on channel AN Khan, I am back in a brand new vlog. You all should start your morning with lukewarm water. This will help you increase your immunity, immune system अच्छा होगा, इनफैक्ट आपका डाइजेशन भी सही रहेगा, मतलब सुबह सुबह का मामला सही रहेगा एकदम।
अभी हमने डिसाइड किया हुआ कि हम जा रहे हैं थोड़ा सा भ्रमण करने के लिए बाहर। भ्रमण करने के लिए हमने जो जगह चुनी है आज वो है गुलिस्तान सैयद, क्योंकि यहाँ सड़क पर कुत्ते बहुत घूमते हैं और ख़ास करके आवारा कुत्ते। तो आवारा कुत्तों के मुंह नहीं लगना चाहिए, अदरवाइज़ वो आपको अगर मुंह लगा लेंगे तो आपको सात आठ इंजेक्शन लग जाएंगे, जैसा कि मैंने सुना है दूर दूर से।
सुभान अल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। जैसा कि आप देख सकते हैं आपके आंखों के सामने कोहरा ही कोहरा है। इस गार्डन का कुछ ऐसा अलग कुछ दिख ही नहीं रहा है। इधर अंकल लोग बैठ के सुबह सुबह चिकन कोरमा, चिकन बिरयानी, इन सब की बातें कर रहे हैं एकदम। मतलब इनको ठंड में एहसास हो गया कि बॉडी की क्या नीड है, कोरमा बिरयानी ये सब। ये चचा टालियाँ पीट के अपनी ठंड भगा रहे हैं।
अरे यार, एक एमटी की दूसरी एमटी से भी टक्कर हो जाएगी, फिर लोग कहेंगे देखो कंट्रोवर्सी हो गई एमटी एमटी के बीच। Now it's good. तो मैं इस तरीके से रखता हूँ कि जैसे ही नमाज का वक्त हो मुझे दो सेकंड भी ना लगे, सुई से लेके निकल के सुई से निकल जाऊँ बाहर। ये AN Khan का स्टाइल है, AN Khan is damn AN Khan.
आज के व्लॉग में मैंने डिसाइड किया हुआ था कि आपसे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। आपको सबसे पहले मैं वो रील दिखाता हूँ, आप सभी देखिए।
अरे भाई ये तूने बिल्ली कब खरीद ली?
अरे नहीं, खरीदी कहाँ है, हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने बिल्ली को खरीदने और बेचने से मना फरमाया। वहीं कुछ दिन पहले मुझे मिली तो उसके ऊपर किसी जानवर ने अटैक भी किया हुआ था, तो मैं सोचा अगर ऐसे छोड़ देंगे तो उसको मार डालेगा।
ओ स्ट्रे कैट है भाई, देख तेरा बर्तन जूठा कर रही है देख।
अरे कोई नहीं, बिल्लियाँ बाई नेचर साफ पाक होती हैं। इनफैक्ट रिवायत में आता नबी अलैहिस्सलाम एक बार वुजू कर रहे थे तो बिल्ली आके वही वुजू का पानी पी लेती है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसी पानी से वुजू किया और यही चीज़ सहाबा भी फॉलो करते थे।
अबे ये तो तेरी नमाज ही बातिल कर देगी।
अरे नहीं, हदीस में नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बिल्लियाँ जो है प्रेयर को इनवैलिडेट नहीं करती क्योंकि हमारे बीच में खेलती रहती हैं।
चल ठीक है भाई, इतना क्या ही सेवा कर रहा है जानवर, ये एहसान थोड़ी ना मानेगा तेरा जिंदगी भर।
अरे एक हदीस में आता है नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं एक आदमी रहता है, वो कुएं से निकाल के पानी पीता है तो फिर बगल में देखता है कुत्ता रहता है, उसको भी बहुत जोर की प्यास लगी रहती है, उसको भी वो पानी पिला देता है, तो उसके उस अमाल से अल्लाह ताला खुश होता है और वो जन्नती शख्स बन जाता है।
अच्छा, मतलब जानवरों की हेल्प करने पे भी अल्लाह खुश होता है।
और क्या, उसी हदीस के आगे के अल्फाज है, कोई कोई भी ऐसी चीज जिसमें जान बसती हो उसकी हेल्प करते हो तुम, अल्लाह उसका भी सवाब तुमको देगा, उसका अजर देगा। इसमें बहुत सारे कमेंट्स हैं, कम से कम 9000 के ऊपर के कमेंट्स हैं मेरे Instagram पे और यूट्यूब पे भी होंगे ऐसे ही कुछ 400-500 के करीब। उन सबके जवाबात दूंगा। क्यों? क्योंकि ज़रूरी इसलिए है क्योंकि कुछ मुस्लिम्स थे वो भी रिक्वेस्ट कर रहे थे क्या कि भाई ये तो हो गई, आपने इंपॉर्टेंस बता दिया कि कितना जानवरों से मोहब्बत करने को इस्लाम प्रमोट करता है, उनकी देखभाल करने को, बट फिर ऑन द अदर हैंड काट के लोग खाते हैं, पेट भरते हैं जानवरों से, तो उस पर क्या बोलेंगे आप? तो उसके लिए रिक्वेस्ट किए थे कुछ Muslims, that's why I am making this video. और पहली बात मैं क्लियर कर देता हूँ इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही कि ये वीडियो किसी को कन्विंस करने के लिए नहीं है। कोई वेज रहना चाहता है ज़िंदगी भर रहे, कोई नॉन वेज रहना चाहता है ज़िंदगी भर रहा है, this video is not to convince anyone. ये वीडियो है सिर्फ इस्लामिक स्टांस बताने के लिए जिसको मैं फॉलो करता हूँ। किसी को समझ में आता नहीं समझ में आता, किसी को बुरा लगता अच्छा लगता, इसका कोई लेना देना नहीं है। मैं सिर्फ ये बताऊंगा इस्लाम के पीछे की फ़िलासफ़ी क्या है, इन चीज़ों को बोलने की, इन चीज़ों को मना करने की, दैट्स इट. तो सबसे पहला जो क्वेश्चन जिसको मैं टैकल करना चाहूँगा वो ये है कि पेट्स में तो कुत्ते भी आते हैं और भी चीज़ें आती हैं, उनको क्यों नहीं अलाउड है? ये इस्लाम ने हमें बताया हुआ है कि कौन सी चीज़ साफ़ है, कौन सी नहीं साफ़ है, कौन सी नापाक है। क्योंकि क्या होता है, हमें घर साफ़ पाक रखना होता है, अदरवाइज़ फरिश्ते जो है नहीं आते। ये कॉन्सेप्ट है इस्लाम में। और ये हम अपने अपने फेथ का जो है बिलीफ सिस्टम होता है, हमारा बिलीफ सिस्टम ये है। तो इस्लाम में है कि कुछ जानवर जो ऐसे हैं जो गंदगी रहती है उसको कंज्यूम करते हैं और उनकी बॉडी में नजिस रहती है, इम्प्योरिटीज़ रहती है, जिसकी वजह से वो अलाउड नहीं है। तो उसके वजह से ये नहीं बोलता है इस्लाम कि उनसे फिर बुग्ज़ रखो, उनसे जलन करो, उनके ऊपर जुल्म करो, ये सब नहीं बोलता है। बस वो बोलता है इम्प्योरिटीज़ हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एक बच्चे को एक बाप जो है टोकता है कि बेटा वो गंदी चीज़ है उसको मत छुओ, और वो साफ़ चीज़ है उसके साथ खेल लो। तो इसका कतई मतलब ये नहीं होता कि इसको हेट करो, इसको हेट मत करो। अब इसको मैं प्रूफ कैसे करूंगा कि ये तो कहने वाली बात हो जाएगी। इसी वीडियो में, इसी रील में जो मैंने लास्ट वाली हदीस कोट की हुई थी ना, उसमें साफ साफ है दो लोग ये काम कर चुके हैं, एक प्रोस्टिट्यूट भी की थी ये काम, और सेम यही काम एक आ, मर्द भी किया हुआ था। मेल और फीमेल दोनों के लिए आती है रिवायत। एक मर्द रहता है, उसको प्यास लगी रहती है कि इंसान, वो कुएं के अंदर जाता है, उसमें से पानी निकालता है, पी लेता है। फिर जब वो बाहर आता है देखता है कि बगल में कुत्ता रहता है, वो प्यास की शिद्दत की वजह से मिट्टी में जो लगी रहती है नमी उसको चाटता है। तो वो देख के उसको बहुत अफसोस होता है, ये सोचता है कि ऐसे कुछ वक्त पहले तक मैं भी तड़प रहा था, तो अल्लाह ने मुझे पानी दिया पीने को। तो वो चीज़ को देखते हुए
वो फिर कुएं में जाता है और पानी निकाल के उस कुत्ते को पिलाता है। तो ये अमल अल्लाह को इतना पसंद आता है कि अल्लाह ताला उससे खुश होते हैं और वो जन्नती शख्स में से हो जाता है। और ऐसे ही है, एक तवाइफ़ के बारे में आता है, वो भी कुत्ते को अपने जूती में निकाल के पानी पिला देती है, तो उसके वजह से उसके अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ कर देता है। ये क्यों हदीस है, ये क्यों है, एम्फसाइज कर रही है इम्पोर्टेंस एनिमल वेलबींग के लिए। उसी हदीस के आगे के अल्फाज हैं। फिर सहाबा जब ये हदीस सुनते हैं वो आश्चर्यचकित हो जाते हैं, क्योंकि उस वक्त तक कोई ऐसी सोसाइटी नहीं बनी हुई थी एनिमल वेलफेयर वाली और ये सब जो एनिमल्स के फाउंडेशन, वो इस्लाम ने इसकी नींव रखी हुई है। उस वक्त तक किसी को इससे लेना देना नहीं था कि एनिमल वेलबींग की भी कोई बात हो सकती है। तो उस पर सहाबा शौक हुए कि हम जानवरों की भी अगर हेल्प करें या उनकी सेवा करें तो अल्लाह ताला उस पर अजर देगा। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया की हर चीज़ जिसमें जान बसती है उसकी सेवा करने पे अल्लाह ताला तुम्हें अजर देगा, दैट मीन सवाब देगा। तो उस पर क्या बोलते हैं, बीफ क्यों खाते हो तुम लोग, मीट क्यों खाते हो तुम लोग, चिकन क्यों खाते हो, इस टाइप के सवाल थे। तो पहली बात उस हदीस में साफ साफ ये मेंशन था जुल्म करना, और लोग को जुल्म करने की डिफिनेशन सबसे पहले मैं बता देता हूँ इस्लाम में क्या होता है। सबसे पहले रिपोर्ट जो है वो सुनन अबी दाऊद की है, जो हदीस की किताबों में से एक है। वो सहाबी थे, वो लाल रंग की कोई चिड़िया रहती है, उसके दो बच्चे थे, चूज़े थे, उसके चूज़ों को ले लिए, उससे खेलने के लिए मतलब ले गए। तो उसको देखकर वो जो चिड़िया थी वो अपने पंख फड़फड़ाने लगी। तो नबी अलैहिस्सलाम आए और उनके पास और उन्होंने देखा तो उन्होंने फरमाया कि किसने इस दिल दुखाया इस चिड़िया का, दिल दुखाया इस चिड़िया का कैसे, उसके बच्चों को ले जाकर छीन कर। फिर उसके बाद आगे फरमाते हैं कि उसके बच्चों को वापस कर दो, उन चूज़ों को वापस कर दो। उसी रिवायत के आगे आता है कि कुछ लोगों ने जो है एंट की जो कॉलोनीज़ होती हैं जहाँ पे वो रहते हैं, मतलब छेद बना के अंदर जाते हैं ना, उसको जला दिया था। बहुत सारे लोग इरिटेट होके कि बार बार चींटियाँ आनी जला देते हैं या फिर कुछ कर देते हैं। तो उन्होंने फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने कि ये तरीका बिल्कुल जायज़ नहीं है, ये सज़ा देने का हक सिर्फ अल्लाह का है। मतलब जो लोग बुरे अमाल करते हैं ना, अल्लाह ताला उनको जहन्नम में आग में जलाएगा। एक इंसान दूसरी किसी भी चीज़ को जिसके अंदर जान बसती है उसको आग में नहीं जला सकता है जीते जी। ये होता है जुल्म कि किसी जानवर को उसके बच्चों से अलग कर देना अपने मज़े के लिए, खेलने के लिए, पेट बनाने के लिए। और जैसे होता है आज लोग चिड़िया बेचते हैं और परिंदे बेचते हैं या फिर जानवरों को अलग करके उसके बाद बेचते हैं, ये सब इसमें आ जाएगा। आजकल के जो एनिमल केयर वाली सोसाइटी होती है, एनिमल वेलबींग वाली होती हैं, या फिर जो कुछ भी अलग अलग सोसाइटीज़ बनी हुई हैं, अलग अलग फाउंडेशन बने हुए हैं, वो उनसे बहुत पहले की 1400 साल पहले की बातें हैं सब हैं। There is none among the Muslim who plants a tree or sows seeds. इसमें दो चीज़ें हैं, पेड़ लगाने के ऊपर बात कर रहा है कि मुसलमानों में से कोई ऐसा नहीं जो कोई पेड़ लगाता है या फिर बीज बोता है, and then a bird or a person or an animal eats from it, और उसमें से कोई चिड़िया या फिर कोई एक इंसान या फिर कोई जानवर उसमें से खाता है, वो जो पेड़ लग जाता है उसमें से फल आते हैं, उसमें से कोई खाता है, but is regarded as a charitable gift for him, वो उसके लिए चैरिटी की तरह काउंट होगा जिंदगी भर और उसके मरने के बाद भी। अगर पेड़ लगाया उसमें से जानवर भी खाता है वो भी चैरिटी में गिना जाएगा। तो एनिमल वेलबींग की बात हुई, in fact plantation of trees, deforestation के खिलाफ वाली बात हो गई। सबके रेफरेंसेस स्क्रीन पर मिल जाएंगे आपको। नबी अलैहिस्सलाम एक जगह पे थे तो वहां पे एक ऊंट आता है, वो ऊंट जो है उसके आंखों में आंसू थे, मतलब टाइप ऑफ वीपिंग और क्राइंग। नबी अलैहिस्सलाम आते हैं, उसके सर पे हाथ फेरते हैं, सो इट केप्ट साइलेंस। तो वो जो ऊँट रो रहा था तो जब हाथ फेरते हैं नबी अलैहिस्सलाम तो वो चुप हो जाता है। उसके आगे के फिर अल्फाज हैं, नबी अलैहिस्सलाम पूछते हैं ये किसका ऊँट है, तो एक यंग आदमी आता है उनके पास अंसार में से और वो फरमाता है कि यह मेरा है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी अलैहिस्सलाम क्या बोलते हैं, डोंट यू फियर अल्लाह, तुम्हें अल्लाह का खौफ नहीं है, वो जानवर तुम्हारे काबू में अल्लाह की परमिशन से। बहुत सारे जानवर हमारे काबू में नहीं आते, वो हमें काट सकते हैं, मार सकते हैं, हम पर हमें चोट पहुंचा सकते हैं। It has complained me that you keep it hungry, इस ऊँट ने मुझसे कंप्लेन किया हुआ। अब ये नबी की बात है, ये आम इंसान की नहीं है, कोई इसमें ज़्यादा अकल ना दौड़ाने लगे कि एक ऊँट कैसे इंसान से बात कर रहा है। वो नबी थे, एक मैसेंजर है, गॉड के मैसेंजर है, तो उनके पास इतनी पावर होती है कि जब अल्लाह चाहेगा तो वो एक जानवर की भी लैंग्वेज को समझ सकते हैं। लेटेस्ट एआई जो है वो बैट से कम्युनिकेशन कर सकती है, बैट चमगादड़ से, तो वो तो प्रॉफिट ऑफ अल्लाह थे, वो तो बहुत आगे थे। उसके आगे के अल्फाज देखिए, उसके ऊपर लोड डालते हो जो उसके लिए काफ़ी हैवी है, मतलब लोड भी ज़्यादा नहीं डाल सकते जानवरों पे इतना कि वो बेयर ना कर पाए। ये होते हैं Animal rights, इनके बारे में कोई बात करता है? आज आप देखोगे बहुत सारे न्यूज़ आएगी अभी लेटेस्ट, मैं देखो कि यहाँ पे किसी का वो डिफेम नहीं करना चाह रहा हूँ, बस मैं न्यूज़ बता रहा हूँ। चार सौ के ऊपर घोड़े मरे हैं, उनके ऊपर जब उनको ऊपर लेकर जाते हैं यात्रा में तो उस पर बैठ के जाते हैं, पाप अपने धुलने हैं इंसानों को, मगर वो बैठ के जा रहे हैं किसी और जानवर पर, मतलब वहाँ पे भी आराम फरामोश, इतना थक जाते हैं अप डाउन करते करते कई सारे जानवर वहीं पे मर गए।
हाथ जोड़ के आप सभी से विनती है, अगर आप केदारनाथ ट्रैक पे आते हैं, हिम्मत नहीं होती आने की, खच्चर मत किया करिए, ये खच्चर मत किया करिए, मारते हैं इन्हें, खाना नहीं देते हैं, नहीं है हिम्मत तो मत आया।
और ऐसे तमाम जगह पे जानवर जिन पर बहुत जुल्म होता है, बुलक कार्ट पे बहुत ज़्यादा लोड लाद के उनको लेकर जाता है, ये सब इस्लाम में हराम है। आप जानवरों पे एक्स्ट्रा लोड नहीं डाल सकते। अगर कोई मुस्लिम करता है तो उसके लिए भी वही सेम चीज़ है कि वो भी हराम काम कर रहा है। कोई नॉन मुस्लिम करता है और जानवरों पर जुल्म कर रहा है, उसके लिए भी सेम वही चीज़ है। इस जुल्म के लिए इस्लाम जो है मना करता है। तो इस पर Animal rights वाले कहाँ रहते हैं? इस पर कोई लगाया पाबंदी? कोई सरकारी रूल है कि जानवर के ऊपर इतने लोड मत ला दो, इतना नहीं ला सकते, इतना ला सकते, इस पर कोई चालान होता है? नहीं होता है। अगर होता होगा तो कमेंट्स में बता दीजिएगा, मैं अवेयरनेस नहीं मुझे। नबी अलैहिस्सलाम बताते हैं पुरानी कौम में एक प्रॉफिट थे जिन्होंने क्या हुआ था, आ, उनको आके कोई एक चींटी काटती है तो उसके वजह से क्या करते हैं, जहाँ पे भी रहते थे चींटियाँ उन सब में आग लगवा देते हैं। तो उसके लिए अल्लाह ताला उनके पास रिवील करते हैं कि तुमने एक चींटी की वजह से पूरी की पूरी क्या बोलते हैं एक नेशन, चींटियों की एक नेशन को डिस्ट्रॉय कर दिया, ये बहुत गलत है। उसके लिए अल्लाह ताला वार्न करते हैं प्रॉफिट को। ये होते हैं animal rights, in fact insect rights. ये हैं Animal rights के ऊपर। और ऐसी तमाम अहादीस हैं और ऐसे तमाम कुरान में आयतें हैं जो आ, क्या बोलते हैं एनिमल्स के साथ या फिर किसी भी अलग स्पीशीज़ के साथ तमीज़ से पेश आने के, उनके ऊपर ना जुल्म करने की तरगीब हमें दिलाती है। मतलब हमें बोलती हैं कि उन पर ना कोई जुल्म कर सकते, उसका भी हिसाब होगा क़यामत वाले दिन। किसी जानवर पर ज़्यादा लोड उठा डालते हो किसी को खाना नहीं देते हो टाइम पर। एक और हदीस है जिसमें एक औरत एक बिल्ली को पालती है और उसको पालने के बाद उसको बांध के एक जगह पर रख देती है, तो ना वो ज़मीन के जो कीड़े रहते हैं उनको ना मार के खा पाती है, ना वो औरत उसको खाना देती है अलग से खाने को, तो वो बिल्ली ऐसे मर जाती है। उस बिल्ली के मर जाने की वजह से जो वो औरत रहती है ना, वो जहन्नमी बन जाती है। सोचो उसके सारे अमाल बर्बाद हो जाते हैं जस्ट बिकॉज एक जानवर उसकी वजह से मर गया, जिसको उसने छोड़ा नहीं, ना उसको खाने को दिया, ना उसको फ्री छोड़ा कि वो जाके इधर उधर घूम के खुद से ही पेट भर ले। उसके वजह से औरत जहन्नमी बन जाती है। इससे बड़ा Animal rights क्या होगा? ये हो गई जुल्म करना अलग होता है और पेट भरने के लिए खाना खाना दैट इज डिफरेंट. अब उस पर भी हम बात करेंगे। ये हो गया जुल्म का। इस्लाम ने कहीं से शुरुआत नहीं की है जानवरों को खाने के लिए, ये इंसान 2.6 मिलियन ईयर्स अगो से करता हुआ आ रहा है। आज इस्लाम को इतना बैश क्यों करते हैं? क्रिश्चियनिटी में, जुडाइज्म में, इनफैक्ट हिंदुइज्म में, हर जगह तो है खाने को, तो हम किसी का बराबरी नहीं कर रहे, हम अपना बात कर रहे हैं बस। इस्लाम ने इसमें रूल्स बताए हुए हैं कि कैसे इसको करना है। बाकी देशों में बहुत सारे ऐसे देश हैं जैसे चाइना है और ऐसे तमाम कंट्रीज हैं जहाँ पे कुछ भी खाते हैं, एक जानवर दो जानवर नहीं, सारी चीज़ें खाई जाती हैं। तमाम ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पे इन्हीं, इनके लेदर यूज़ करके बूट्स बनते हैं, शूज़ बनते हैं, बेल्ट्स बनते हैं, वॉलेट्स बनते हैं, जैकेट्स बनती हैं, ठंड से प्रोटेक्ट करने के लिए मोटे मोटे फर वाले। इनफैक्ट इतना Animal rights और वेलफेयर की बात करते हैं जो लोग, वो, अ, फिर वो वुलन क्लोथ्स ना पहने, वो भी एक शीप से वूल जो है, अ, रियरिंग करके निकाला जाता है, तो वो शीप से आपने परमिशन ली थी, उसने कौन से भाषा में आपको परमिशन दी कि हाँ मेरा वूल ले लो। पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, इन सारे एजेस में लोग शुरू से मीट ईटर्स और वो कंज्यूम कर रहे हैं मीट। और ये कोई ऐसा नहीं है कि अल्लाह ने ही सिर्फ बोल दिया तो कर रहे हैं। लोग जो लोग इस्लाम को फॉलो करते हैं, जो लोग इस्लाम को नहीं फॉलो करते, जो लोग एथीस्ट हैं, जो लोग पॉलीथीस्ट हैं, कोई भी है, सब कोई मीट ईटर्स हैं। और शुरू से ही हर चीज़ में खैर होनी चाहिए, गुडनेस होनी चाहिए, अच्छाई होनी चाहिए। So when you kill, kill in a good way. जब तुम किसी जानवर की कुर्बान करो या फिर उसको काटो, अच्छे तरीके से काटो। तो every one of you should sharpen his knife. तो अपने चाकू को इतना शार्प कर लो and let the slaughtered animal die comfortably, कि जब उस जानवर को ज-, मतलब ज़बह करो, उसके गले पे जब वो चाकू लगे तो उसको ज़्यादा दर्द का एहसास ना हो। अगर उसमें रस्ट लगा हुआ चाकू में तो ज़्यादा जोर लगाओगे ज़्यादा वो तड़पेगा। शार्पन नाइफ रहेगा, एक ही बार रखोगे ख़त्म। और हम लोग इस्लाम में जो ज़बह करते हैं, हलाल और हराम का फ़र्क इसलिए होता है कि हम पूरी, अ, पूरा अलग नहीं करते हैं धड़ से। जैसे आज बहुत सारे मैंने टेम्पल्स की भी वीडियोस देखे जहाँ पे बलि प्रथा होती है, वहाँ पे सीधे जानवरों को ऐसे खड़ा करके काट देते हैं सीधा, तो उसमें पूरा, अ, धड़ से सर अलग हो जाता है और वो गिर जाता है जानवर। उस तरीके से भी काटने के लिए अलाउड नहीं इस्लाम में। इतना काटना है कि यहाँ तक लाके छोड़ दो कि उसकी जो नर्व्स रहती हैं, नसें, उसमें से खून निकलते निकलते निकल जाए और उसको ज़्यादा दर्द का एहसास ना हो। And this is scientifically proven. इसीलिए स्टनिंग जो है इस्लाम में अलाउड नहीं। स्टनिंग जो, अ, मशीन से कट होता है एक ही बार में अलग हो जाता है। जानवर पर जुल्म करने के लिए उनको हम खा रहे हैं, तो ये रूल्स क्यों बताते हैं नबी इस्लाम? बोलते हैं जैसे मन के वैसे काटो, जैसे मन के वैसे खाओ।
तो उन्होंने रूल्स बताए हुए हैं बाकायदा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है चैप्टर नंबर 22 के वर्स नंबर 36, कुर्बानी करने के बाद देन ईट फ्रॉम देम, उसमें से खाओ, देन फीड द नीडी, उसमें से जो ज़रूरतमंद है उसको भी खिलाओ, एंड द बेगर, जो गरीब भिखारी होते हैं जो भीख मांगते हैं उनको भी खिलाओ। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि इस्लाम में मीट ईटिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया, एकदम उलट बात है। इस्लाम इस चीज़ के खिलाफ, in fact a human being fills no worse vessel than his stomach. अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इंसान जो है ना सबसे ज़्यादा किसी बर्तन को जो भरता है बुरी तरीके से वो है उसका खुद का पेट, उसको सबसे बुरी तरीके से भरता है। और it is sufficient for a human being to eat a few mouthfuls to keep his spine straight. तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि एक इंसान के लिए इतना काफ़ी है कि वो कुछ थोड़े बहुत लुकमे ही खा ले खाने के, अपनी पीठ को सीधा रखने के लिए। दैट मीन्स दिनचर्या के काम करने के लिए, भाग दौड़ करने के लिए उतना काफ़ी है, उसको ठूस के खाने की ज़रूरत नहीं है। ये कंट्रोल डाइट लेना इस्लाम सिखाता है, बैलेंस डाइट लेना, यानी कि ठूस ठूस के खा लो। Beware of eating too much eat for it can be as addictive as wine. बहुत ज़्यादा गोश्त खाने से बचो क्योंकि ये शराब की तरह एडिक्टिव हो सकती है। उमर इब्नुल ख़त्ताब जो कैलिफ, कैलिफ थे इस्लाम के, उन्होंने ख़ुद मना किया हुआ है कि बहुत ज़्यादा गोश्त मत खाओ। और नबी अलैहिस्सलाम की भी हदीस है कि बहुत ज़्यादा कंज्यूम मत करो फूड। ये क्यों बोला जा रहा है? दैट मीन्स कि इस्लाम भी बहुत ज़्यादा प्रमोट नहीं करता कि हर चीज़ में तुम कुछ भी हो रहा फंक्शन हो जाके उसमें एक चिकन गिराओ या एक बकरा उठाओ और गिराओ उसको खाना शुरू कर दो। पेट भरने के लिए है। इनफैक्ट इस्लाम में मज़े के लिए जानवरों का शिकार करना यह भी हराम। मीट ईटिंग जो है कोई एक्सेसिवली इस्लाम जो है नहीं प्रमोट करता है, बल्कि उसको बैलेंस में करने के लिए प्रमोट करता है कि आप उसको खाओ बट नीड के तहत खाओ, टेस्ट के तहत मत खाओ इतना ज़्यादा कि आप और भी चीज़ें खाने को। नाउ लॉजिकल चीज़ें मैं जो बात करना चाहूँगा उसमें अंटार्कटिका, आर्कटिक, वहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग मीट कंज्यूम करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको बॉडी की जो हीट जो रिक्वायरमेंट रहती है ना वो गोश्त से ही फुलफिल होती है, वो सब्जियों से नहीं हो पाएगी। वो पालक पनीर खा के नहीं जिंदा रह सकते उस कड़कती वाली ठंड में। या तो वो बियर पीते हैं, बियर इस्लाम में हराम है तो और कोई मुस्लिम होगा तो वो बियर पी नहीं सकता, तो बचा क्या उनके पास यही है, वो गोश्त खा के वहाँ पे सर्वाइव करते हैं। और ऐ-, ऐसी कंट्रीज़ में तो ज़्यादातर नॉन मुस्लिम रहते हैं तो वो गोश्त ही खाते हैं। और इनफैक्ट पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में हर जगह पे कंज्यूम किया जाता है नॉन वेज। तो इस्लाम ने इकलौता रिलीजन जिसमें रूलिंग्स बताई हुई हैं कि ये चीज़ ऐसे करना, ये जानवर नहीं खाना, जानवरों पे जुल्म करना ही अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम या फिर इस्लाम का पर्पस होता तो सारे जानवरों को अलाउ कर देता कुछ भी खाओ। उसमें क्यों डिफ्रेंशिएट किया कि ये जानवर साफ़ पाक नहीं है, ये जानवर साफ़ पाक है, ये जानवर पालने के लिए हैं, ये जानवर को आप खा सकते हो, सब अलग अलग पर्पस क्यों डिफाइन किया है? रीज़न है उसके पीछे, क्योंकि अल्लाह ताला जुल्म नहीं करना चाहता कि हर जानवरों को तुम काटे जा रहे हो कि जिसको खाना नहीं है बलि दे रहे हो या फिर उनको चढ़ा दे रहे हो अपने भगवान के ऊपर, ये सब नहीं अल्लाह ताला चाहता है। I hope, uh, that answers all of your questions. अगर कुछ रह गया होगा तो इंशाअल्लाह मैं नेक्स्ट व्लॉग में उसको कवर कर लूँगा। मिलते हैं नए व्लॉग में, टिल देन टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम।